हाय गाइस, आज हम त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमिति के अनुपात ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को पढ़ेंगे। ये इंट्रोडक्टरी चैप्टर है त्रिकोणमिति का, trigonometry का। जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होते हैं वो होता है एक तो साइन थीटा, एक होता है कोस थीटा, ठीक है, एक होता है टेन थीटा, और इसी तरह से कोट थीटा होता है, सेक थीटा होता है और कोसेक थीटा होता है। ये हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो यानी त्रिकोणमितीय अनुपात कहलाते हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात कहलाते हैं। trigonometry के अंदर हम राइट एंगल ट्रायंगल का इस्तेमाल करते हैं इस तरह से। ये 90 डिग्री का एंगल होता है, ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल है समकोण त्रिभुज, समकोण <clears throat> त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल का इस्तेमाल करते हैं। ये वाली जो सबसे बड़ी आप आर्म देख रहे हैं इसे बोलते हैं कर्ण यानी कि हाइपोटेन्यूज। और ये जो आप देख रहे हैं कर्ण के सामने वाली जो ये आर्म, मतलब इस एंगल के सामने वाली जो आर्म है वो तो हो गई आपकी कर्ण, और जिस पर ये बना हुआ है राइट एंगल ट्रायंगल ये कहलाता है बेस यानी आधार, आधार बेस। और ये आपका परपेंडिकुलर होता है लंब। हमारा क्या होता है समकोण त्रिभुज में लंब होता है परपेंडिकुलर, तो ये लंब कहलाती है ये वाली भुजा, और ये वाली भुजा कर्ण कहलाती है, और ये आधार कहलाती है। इसे हम कुछ नाम दे देते हैं पी क्यू आर, इन पॉइंट्स को कुछ नाम देते हैं, ठीक है जी। अब ये जो हमारे sine theta, cos theta, tan theta, cos cot theta, sec theta और कोसेक थीटा होते हैं, ये इसकी दो भुजाओं का अनुपात होते हैं। इस समकोण त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के अनुपात होते हैं, तो इसलिए इनका नाम रखा है त्रिकोणमिति के अनुपात, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो। तो देखते हैं साइन थीटा, अब हम इसे याद भी कर सकते हैं। तो इसे ये आपका लंब हो गया, लंब को मैं फ़िलहाल एल से लिख रहा हूँ जिसे परपेंडिकुलर बोलते हैं, कर्ण को मैं फ़िलहाल के से लिख रहा हूँ और आधार को मैं ए से लिख रहा हूँ फ़िलहाल। तो हम ऐसे करके एल ए एल और नीचे लिख लेंगे के के ए, एल ए एल और के के ए ऊपर नीचे लिख लेंगे, ठीक है। इस तरह से हम इन्हें लिख लेंगे, याद करने के लिए आसानी रहेगी। यहाँ पर हम लिख लेंगे साइन थीटा, यहाँ लिख लेंगे हम कोस थीटा, यहाँ लिख लेंगे टेन थीटा, ठीक है जी। अब देख लीजिए, साइन के नीचे लिखेंगे कोसिक थीटा, ठीक है, और कोस के नीचे लिखेंगे सीक थीटा, और टेन के नीचे लिखेंगे कोट थीटा, ठीक है जी। अब यानी हमें क्या पता चल गया, साइन किसका रेशो है, किन्हीं दो आर्म का रेशो है, वो है लंब और कर्ण। लंब क्या था हमारा, ये था, और ये हमारा कर्ण था। तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण हो जाएगा। ये दिख रहा है ना यहाँ पे एल से लंब और के से कर्ण, लंब बटे कर्ण। और को, कोस क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण। ये रहा आधार और ये रहा कर्ण, तो आधार बटे कर्ण, ये क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण। ठीक है जी, ये हमारा कोस हो जाएगा। टेन हमने क्या लिखा है, लंब बटे आधार, तो ये हमारा लंब हो जाएगा और ये हो जाएगा आधार। ठीक है, और कोट क्या हो जाएगा, देख लीजिए, आधार बटे लंब हो जाएगा। इसमें उल्टा पढ़ेंगे, यानी जब इस वाले, जब नीचे वाले रेशो को लिखेंगे तो इसे कैसे लिखेंगे फॉर्मूले को, K K A upon L A L. तो अब यहाँ पे लिख लेंगे हम क्या, कोट, देख लीजिए, आज सॉरी यहाँ लिखेंगे कोट, ठीक है, और यहाँ लिखेंगे क्या, सीक सेक, और यहाँ लिखेंगे कोस, कोसेक। तो देखिए कोट क्या हो जाएगा हमारा, कोट हो जाएगा आधार बटे लंब, आधार बटे लंब, तो आधार बटे लंब, ठीक है। और सीक क्या हो जाएगा हमारा, कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, ये हो जाएगा हमारा कर्ण बटे आधार। और कोसेक क्या हो जाएगा, कर्ण बटे लंब, क्या हो जाएगा जी, कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब। तो ये हमारे हो जाएंगे। इन्हें ये जो साइन थीटा की वैल्यू लंब बटे कर्ण, कोसेक थीटा, कोस थीटा की वैल्यू आधार बटे कर्ण, टेन थीटा की लंब बटे आधार, कोट थीटा की आधार बटे लंब, या सेक थीटा की कर्ण बटे आधार, कोसेक थीटा की कर्ण बटे लंब आई है। इन ये जो sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कोसेक थीटा हैं, यही तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात हैं। इन्हीं को तो त्रिकोणमितीय अनुपात कहते हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात कहते हैं इन्हीं को हम, ठीक है। अब इनमें त्रिकोणमितीय अनुपातों में आपस में संबंध भी होता है, त्रिकोणमितीय अनुपातों में आपस में संबंध भी होता है। देखिए मैंने साइन थीटा की इंटू कर दी कोसेक थीटा से, कोसेक थीटा से, ये हमेशा आएगा वन के इक्वल। कैसे आएगा, साइन थीटा चूंकि हमें पता है साइन थीटा इक्वल होता है वन अपॉन कोसेक थीटा के, कोसेक थीटा के, यानी ये जो त्रिकोणमितीय अनुपात साइन थीटा होता है स्टूडेंट, साइन थीटा ये किसका रेसिप्रोकल होता है, कोसेक थीटा का, कोसेक थीटा का रेसिप्रोकल होता है, यानी इसका ये व्युत्क्रम अनुपात होता है। तो अब बस साइन थीटा की वैल्यू हम यहाँ पर अगर पुट पुट कर दें इस वाली इक्वेशन के अंदर, ठीक है, साइन थीटा क्या आ गया, cosec theta, one upon cosec theta, और यहाँ इंटू में क्या है, कोसेक थीटा। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, कोसेक थीटा से कोसेक थीटा कट जाएगा, क्योंकि इसके नीचे क्या है वन, ये ऊपर है ये न्यूमरेटर है और ये नीचे वाला डिनोमिनेटर है, ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है, ये हमारा अंश है और ये हमारा हर है, ऐसे ये हमारा अंश है, ये हमारा हर है। तो ये कट गए, अंश से ये आपका हर कट गया, और इस वाले एक, एक को एक से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, वन ही तो आएगा, तभी तो मैंने लिखा था sine theta is in into cosec theta is equal to one. तो इस तरह से ये आपस में इनका संबंध भी होता है त्रिकोणमितीय अनुपातों का। तो हमने अभी सीख लिया कि जो कोसेक थीटा होता है, कोसेक थीटा होता है वो रेसिप्रोकल होता है साइन थीटा का। या इसी बात को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि साइन थीटा को उधर भेज दिया और कोस थीटा को मैं नीचे ले आया, तो क्या बन जाएगा ये कि साइन थीटा जो होता है वो रेसिप्रोकल होता है कोसेक थीटा का। तो आपको ये वाला संबंध जो है ना ये याद रखना होगा स्टूडेंट, न्यूमेरिकल्स में ये क्वेश्चंस में मदद करेगा सॉल्व होने में। तो ये एक हमने संबंध आपको बता दिया, त्रिकोणमिति अनुपातों का ये वाला संबंध हमने आपको बता दिया। और भी रिलेशन देख लेते हैं इनका, और रिलेशन क्या है इन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो का देखते हैं। जैसे जो टेन थीटा होता है वो वन अपॉन कोट थीटा के इक्वल होता है। यह भी दो रेशो बताए थे ना, टेन थीटा और कोट थीटा, तो इनमें आपस में क्या होता है, टेन थीटा कोट थीटा का रेसिप्रोकल होता है, रेसिप्रोकल यानी कि अगर इसके नीचे वन मान लूँ और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो कोट की कोट ये टेन थीटा टेन थीटा, अब मैं इस टेन थीटा को नीचे ला रहा हूँ, इस टेन थीटा को नीचे ला रहा हूँ तो कोट थीटा ऊपर जाएगा, इधर कोट थीटा यहाँ वन की इंटू वन में होगी तो वन ही रहेगा, और टेन मैं टेन थीटा को नीचे ला रहा हूँ, टेन थीटा को नीचे ला रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा हमारा cot theta is equal to one upon tan theta, ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। और भी रिलेशन होता है इसी तरह से, जो हमारा साइन थीटा होता है, साइन थीटा वाला बता दिया, जो हमारा सीक थीटा होता है सेक थीटा वो वन अपॉन कोसेक थीटा होता है, sec theta one upon cos theta के इक्वल होता है, ये भी एक रिलेशन होता है। आप देख लीजिए कोस को उधर ले जाइए, साइन को इधर ले जाइए, तो कोस थीटा किसके इक्वल आ जाएगा, वन अपॉन सेक थीटा के। थीटा क्या है, एंगल, थीटा क्या है, एंगल, ठीक है, और सेक थीटा क्या है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, ठीक है। इस तरह से इनमें आपस में संबंध होता है। इसी प्रकार हम कोट थीटा को भी देख सकते हैं, cot theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन टेन थीटा, ये भी हमें याद रखना है, अभी हमने आपको बता दिया। देख लीजिए अगर हम ऐसे लिखें कि टेन थीटा इसकी इंटू कोट थीटा से कर दें, that will come out one. कैसे आएगा, क्योंकि टेन थीटा का रेसिप्रोकल हमने अभी पढ़ा है, वो वन अपॉन कोट थीटा होता है, और कोट थीटा यहाँ पहले से ही है, cot theta that is equal to क्या आएगा, कोट से कोट कट जाएगा, that is equal to one, क्योंकि यहाँ क्या बचेगा वन अपॉन वन, और यहाँ क्या बचेगा वन, वन अपॉन वन क्या होता है वन, ठीक है जी स्टूडेंट, और इसकी इंटू जब वन में करेंगे तो क्या आएगा वन। तो ये भी रिलेशंस, ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशंस हमें याद करने होते हैं। Thank you students, have a nice day.